तो दोस्तो MIUI 11.0.5.0 की एक stable update Redmi 6A के लिए push कर दी गही है तो आपने अपने system update में जाकर देखना है शायद आपको यह update मिल चुकी होगी अगर नहीं मिली है तो दोस्तो आपको यहां पर थोड़ा सा वेट करना होगा क्योंकि यह random user को update देखने को मिल रही है तो दोस्तो आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको सारी जानकारी देने वाले है इस update में आपको क्या कुछ नया और क्या कुछ fix होता हुआ नजर आएगा तो वीडियो पसंद आएगी तो यह like जरूर कीजेगा क्योंकि आपके like से ही हमें motivation मिलती है वीडियो बनाने के लिए तो चलिए दोस्तो वीडियो की शुरुआत करते हैं तो दोस्तो पहले मैं आपको बता देता हूँ यह update जो है वो 407 MB की update है जो की आपको OTA दोवारा पुश की गई है तो दोस्तो इसमें आपको January का security patch level देखने को मिलता है मैं आपको यहाँ पर अभी दिखाने वाला हूँ तो दोस्तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको January का security patch level देखने को मिल जाता है और दोस्तो इसमें Android 9.0 की ही support आपको देखने को मिलती है और दोस्तो यहाँ पर कुछ लॉक स्क्री में कुछ changes तो नहीं पर कुछ fix किये गये है यहाँ कि notification shade में कुछ problem आ रही थी लॉक स्क्री में तो अगर आप लॉक स्क्री में जाते हैं तो यहाँ पर notification shade में यहाँ की notification panel में कुछ problem आ रही थी उसे fix कर दिया गया है उसके बाद दोस्तो clock में कुछ naming की जो है कुछ local timing की कुछ problem आ रही थी उसे optimize कर दिया गया है security app में payment security icon को इंडिया में कुछ changes किये गए है मेरे को तो ज़्यादा पता नहीं चला और दोस्तो शोमी cloud में जो है कुछ problem आ रही थी उसे fix कर दिया गया है और यहाँ पर images overlapped हो रही थी जब आप screenshot लेते थे तो दोस्तो जब आपको screenshot लेते थे तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ improvements लाई गई है यहाँ पर कर दिया गया है आपको यहाँ पर आप ड्रो तो अभी देखने को नहीं मिलती है पर दोस्तो आपको मैं एक link description में दे दूँगा जिसकी वजह से आप अपने डिवाइस में जो है वह आप ड्रो ला सकते हैं कुछ इस परकास से आपको यहाँ पर द कर सकते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं यह काफी अच्छी update है और दोस्तों यहीं नहीं अगर हम यहाँ पर आपको दिखा देता हूं अगर आपके डिवाइस में अभी तक जो है वह focus mode नहीं आया था तो दोस्तों अब आपको focus mode देखने को मिल जाएगा आप इसे on कर सकते है कुछ इस प्रकास से digital well-being में आपको मिलता है आपको अगर नहीं मिला है तो digital well-being को आप जो है वो update कर दीजे तो अगर आप turn on करेंगे तो यहाँ पर लिखा जाएगा take a break तो यहाँ पर आप देख सकते है take a break लिखा हुआ है तो अभी जो है ब्रेक शुरू हो चुकी है तो आप इसे off पी कर से पर अगर आप turn on कर देंगे तो आप schedule भी कर सकते हैं कब आपने लगाना है तो जब आप इसे turn on कर देंगे तो यहाँ पर देख सकते है तो यहाँ पर आटा देते हैं तो अब आप gallery में जा सकते हैं तो दोस्तो यह कुछ changes आपको देखने को मिलेंगी इस रोम में hopefully आपको helpful लगी होगी हमारी वीडियो पसंद आई होई तो या लाइक जरूर कीजेगा तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही